नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
तो शुरुआत करते हैं हमारी listing की। General science बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला सेक्शन देखेंगे physics का। साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स दिए हुए हैं और इक्विपमेंट्स और उनका इंपॉर्टेंट यूज दिया हुआ है। इक्विपमेंट्स और इंस्ट्रूमेंट्स लेफ्ट साइड पे हैं और राइट साइड पे है उनका यूटिलाइजेशन। मैच द फॉलोइंग में which of the following is correct या फिर गलत विकल्प का चुनाव कीजिए, इस तरीके से क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। फोनोग्राफ देख लीजिए, जो, जो ये वो डिवाइस है जो साउंड वेव्स को रिकॉर्ड करता है। फोनो, फोनो वर्ड का मतलब ही रिलेटेड टू साउंड होता है। अब फोनोमीटर देखो, फोनोग्राफ, फोनोमीटर, ये वो डिवाइस है जो साउंड इंटेंसिटी का जो लेवल है उसको मेजर करता है। फोटोमीटर, फोटो से मतलब होता है लाइट से रिलेटेड होगा कुछ। डिवाइस है जो कि इल्यूमिनेशन और इंटेंसिटी मेजर करता है दो सोर्सेस की। इल्यूमिनेशन समझते हैं आप कि कोई चीज कितनी ज्यादा चमक रही है, कितनी ज्यादा इल्यूमिनेटेड है। फोटोग्राफिक कैमरा तो सब पता ही है आपको। फोटो टेलीग्राफ, ये फोटो ट्रांसपोर्टेशन डिवाइस होता है, इससे फोटोज जो हैं वो ट्रांसपोर्ट होती हैं। पिपेट, ये एक पतली सी ट्यूब होती है, ग्लास की ट्यूब, जो कि फिक्स्ड वॉल्यूम ऑफ लिक्विड को मेजर करती है। आप लोगों ने अपने टेंथ ट्वेल्थ के एक्सपेरिमेंट्स में शायद यूज की हो। पॉलीग्राफ, ये लाई डिटेक्टर है, तो हमने बड़ी मूवीज वगैरह में देखा है। पोटेंशियोमीटर, ये वो इंस्ट्रूमेंट है जो मेजर करता है दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में। इलेक्ट्रिक सर्किट पढ़ते थे ना हम, ड्रॉ भी करते थे डायग्राम, तो उन दो, दो पॉइंट्स जो होते हैं उनके बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस है वो मेजर करता है potentiometer. Potometer, photometer and potometer, ये ट्रांसपिरेशन रेट मेजर करता है प्लांट्स में कि किस रेट से प्लांट्स ट्रांसपायर कर रहे हैं। आप मुझे डिफाइन करके बताएंगे transpiration, what is transpiration. Pycnometer या पाइक्नोमीटर, ये वो इंस्ट्रूमेंट है जो डेंसिटी और कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन समझते हैं कितना एक्सपैंड हो रहा है कोई लिक्विड, वो मेजर करता है पाइक्नोमीटर। ये थोड़े से देखिए अनयूजुअल हैं, इन पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप। पायरोमीटर बहुत ही हाई टेम्परेचर्स को मेजर करने वाला डिवाइस। पायरेलियोमीटर, पायरेलियोमीटर ये सोलर रेडिएशन को मेजर करता है। पायरो पायरेलियो साथ साथ लिखे हुए हैं जिससे आपको दोनों वहीं प्रिपेयर हो जाएं और कंफ्यूजन ना हो फिर पेपर में। क्वाड्रांट, ये क्या होता है? ये ऑल्टीट्यूड्स और एंगल्स नहीं होते नेविगेशन में, एस्ट्रोनॉमी में, वो मेजर करता है। रडार, ये स्पीड और डायरेक्शन बताता है किसी दूर से उड़ के जो एयरक्राफ्ट आया है उसका। ये भी आपने मूवीज वगैरह में से जो लोग बॉलीवुड के फैन हैं उन्होंने काफी पता होगा उनको रडार क्या होता है। रेडिएटर, ये क्या होता है? इंजन कूलर होता है ये तो।
रेडियोमीटर, रेडिएशन मेजर करने वाला डिवाइस, ठीक है। सोलर रेडिएशन के लिए पायरेलियोमीटर है या और कोई रेडिएशन के लिए रेडियोमीटर है। देखिए फर्क देख लीजिए प्लीज, मैं जितना कोशिश हो रही है आप लोगों को डिफरेंस बता रही हूँ। रेडियो माइक्रोमीटर, ये थर्मल रेडिएशन मेजर करता है। रेन गॉज तो आप जानते हैं कितनी बारिश हुई उसका अनुमान लगाने के लिए होता है। रिफ्रैक्टोमीटर आपको पता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है किसी ट्रांसपेरेंट मीडिया का, उसको पता लगाने के लिए होता है रिफ्रैक्टोमीटर। रेफ्रिजरेटर, ये फूड प्रिजर्वेशन का एक इक्विपमेंट है। सैक्रोमीटर, ये शुगर का कितना कॉन्सेंट्रेशन है किसी चीज में, कितना चीनी है, चीनी इन द सेंस शुगर कितना है, ठीक है, वो मेजर करता है saccharometer. Safety lamp, lightning device है जो कि माइंस में होता है, किस लिए यूज, एक्सीडेंट्स वगैरह को प्रिवेंट करने के लिए, सेफ्टी लैंप। स्क्रू गॉज, आपको पता है फाइन वायर गॉज को मेजर करने के लिए यूज होता है ये, ये भी हमने सबने देखा होगा आप लोगों ने, क्लास टेंथ लेवल के हैं तो चीजें। सियास्मोग्राफ, ये सियास्मिक इंटेंसिटी को मेजर करता है। सियास्मोमीटर, ये इंस्ट्रूमेंट है जो कि मेजर करता है सियास्मिक इंटेंसिटी। अब देखिए ये दोनों सेम हो गए। अच्छा कोई बता सकता है इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इन दोनों में क्या कुछ डिफरेंस है हल्का फुल्का भी? तो अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज कमेंट डाउन करिए, नहीं तो मैं इस, इस वाली क्वेश्चन को पिन कर दूंगी, ठीक है। कमेंट नहीं करेंगे आप कि ये तो बताया नहीं आपने, मैं खुद बता रही हूँ, पिन कर दूंगी, लेकिन अगर आप में से किसी को पता है तो प्लीज जरूर बताइए। सेक्सटेंट, ये होता है हाइट मेजर करने के लिए। स्पेक्ट्रोस्कोप आपको पता है स्पेक्ट्रम एनालाइजर होता है ये। स्पीडोमीटर, ये मोटर व्हीकल्स जो होते हैं उनकी स्पीड मेजर करने के लिए होता है। स्फेरोमीटर, ये कर्वेचर होता है किसी सरफेस का, उसको मेजर करता है स्फेरोमीटर। स्फिग्नोमैनोमीटर, आपको पता है ब्लड प्रेशर आर्टरीज में मेजर करने के लिए जो डिवाइस यूज होता है उसको कहते हैं स्फिग्नोमैनोमीटर। और स्मिग्नोफोन, ये होता है पल्स रेट को बहुत तेज सुनने के लिए। अच्छा, कुछ बच्चे ये कमेंट करते हैं कि आप सिर्फ पढ़ के बता रही हैं, कुछ समझा नहीं रही हैं। ये आप इस टाइटल को जरा प्लीज ध्यान रखिएगा, ये listing है, हमें यहाँ पे कंसोलिडेशन करना है, वी हैव टू कंसोलिडेट जो भी हमने पढ़ाई लिखाई करी है वो। यहाँ पे हम ज्यादा डिस्कशन करेंगे तो फिर वो listing नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज में यहाँ पे मेरा एफर्ट ये है कि मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड करा के सब कुछ एकदम से रिवाइज करा पाऊं बहुत ही कम टाइम में, कम से कम टाइम में। बहुत ही कम का मतलब है जितना लगना चाहिए उतना, लेकिन हाँ उससे थोड़ा सा कम। तो प्लीज इस चीज को थोड़ा ध्यान में रखिए, पेपर नजदीक है इसलिए listing इसलिए कराई जा रही है जिससे आपका फैक्ट ना गलत हो, ठीक है। अब स्फिग्मोफोन, ये इंस्ट्रूमेंट है जो कि, हाँ देख लिया हमने। स्फिग्मोस्कोप, ये वाइब्रेशंस मेजर करता है, जो पल्सेस का मूवमेंट होता है ना उसमें जो वाइब्रेशन होते हैं उसको मेजर करता है। ये तीनों प्लीज यहाँ पे दिए हुए हैं, आप लोग प्लीज देख लीजिएगा क्या फर्क है तीनों में। क्वेश्चन आया आपका गलत नहीं होना चाहिए, ज्ञानी आपको बनाना हमारा उद्देश्य नहीं है, आपका क्वेश्चन ठीक कराना हमारा उद्देश्य है। अब हम कैसे भी कराएं उसे।
सिर्फ पढ़ के कराएं या फिर समझा के कराएं। स्टेरियोस्कोप क्या होता है? ये two D, two dimensional images होती हैं, उनको लेने के काम आता है। स्टेथोस्कोप आपको पता है, हार्ट और लंग की साउंड्स के लिए सब डॉक्टर्स के गले में होता है। Stop watch correct period of time बताने के लिए कितना हुआ। स्ट्रेबोस्कोप, देखिए स्टेरियोस्कोप, स्टेथोस्कोप और स्ट्रेबोस्कोप, ये क्या होता है? जो रोटेटिंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं ना पीरियोडिक मोशन में, उनकी स्पीड मेजर करता है, ठीक है। टैकोमीटर क्या होता है? ये डिस्टेंस एलिवेशन वगैरह जो सर्वेज वगैरह होते हैं ना, उसमें डिस्टेंस एलिवेशन मेजर करता है। एलिवेशन मतलब ऊंचाई। टैकोमीटर एक होता है ये टैकोमीटर डिस्टेंस एलिवेशन मेजर करने के लिए, एक टैकोमीटर होता है जो कि एयरक्राफ्ट की स्पीड मेजर करने के लिए भी मेजर होता है, यूज होता है। टैक्सीमीटर, टैक्सी फेयर का जो डिस्प्ले होता है, टैक्सी में आप बैठ के जाते हैं उसमें जो मीटर लगा होता है। ट्रांसफार्मर एसी वोल्टेज का ये रेगुलेटर होता है, आपको पता है। ट्रांजिस्टर ये हेल्प करता है doing other things by expanding the current, current को एक्सपैंड करता है ये। टरबाइन क्या होती है? डिवाइस है जिसके, जिसके थ्रू मैकेनिकल वर्क किया जा सकता है बाय कन्वर्टिंग काइनेटिक एनर्जी किसी फ्लोइंग फ्लूइड की इनटू रोटेशनल एनर्जी, वो टरबाइन काम करती है, ऐसे गोल गोल घूमती है ना। उडोमीटर या फिर रेन गॉज, ये आपको पता है मेजर करता है रेन, ऊपर भी देखा था ना हमने, तो उसका दूसरा नाम है ये। एक सेकेंड, अब अल्ट्रासोनोस्कोप, ये ब्रेन ट्यूमर्स और हार्ट डिफेक्ट्स को डायग्नोस करने के काम आने वाला डिवाइस है। विस्कोमीटर, विस्कोसिटी समझते हैं आप किसी लिक्विड की, जैसे शहद है, शहद काफी विस्कस है ना, तो कितनी है विस्कोसिटी उसको मेजर करता है ये। वोल्ट मीटर, ये पोटेंशियल डिफरेंस दो पॉइंट्स के बीच का मेजर करता है, और किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो आएगा वो भी ऊपर देखा आपने, देखा था, तो ये चीजें थोड़ा ध्यान रखिए जो ऊपर पढ़ते जा रहे हैं। वॉट मीटर, ये electric power, electrical power measure करेगा, वॉट यूनिट होती है। वेव मीटर, ये मेजर करता है wavelength of a radio wave. Xerox machine, photocopy xerox. X-ray machine, ये एक एक्सरे मशीन है जो कि कॉमन इमेजिंग test है के तौर पे यूज होती है। जाइलोफोन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, कैसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है ये, जिनको नहीं पता है प्लीज इंटरनेट पे एक बार देखें इसका फिगर, तो उससे थोड़ा सा इमेज बनती है दिमाग में। गिंकोग्राफ, ये, ये प्रिंट करने के लिए काम आता है जिंक पे। वैक्यूम क्लीनर डस्ट क्लीन करता है। Van de Graaff generator high voltage generator है बहुत। और वेंचुरी मीटर क्या होता है, फ्लूइड का फ्लो जो है उसको मेजरमेंट करता है। वीडियो फोन, ये एक टेलीफोन है जिसमें फोटो भी आती है वॉइस के साथ, ठीक है। टेलेक्स, ये हेल्पफुल है in direct exchange of news between two countries, ठीक है। डायरेक्ट जो एक्सचेंज होता है ना news का, वो टेलेक्स के थ्रू होता है। टेलीमीटर, ये रिकॉर्ड करता है डिस्टेंट फिजिकल इवेंट्स, जो फिजिकल इवेंट्स होते हैं ना दूर दराज में, मतलब ब्रह्मांड में और इन सब में, उसको मेजर करता है ये। टेलीप्रिंटर, ये मैनुअल रिसेप्शन होता है टेलीग्राफिक मैसेजेस का। टेलीस्कोप, ये पता, ये टेलीस्कोप भी समझाऊं क्या? थियोडोलाइट, ये मेजर करता है ट्रांसवर्स और वर्टिकल एंगल्स, ठीक है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे transverse waves, transverse angles, vertical angle समझाने अगर बैठ जाऊं तो बहुत टाइम लग जाएगा ना, फिर वो listing नहीं होगी और आपके पेपर में क्वेश्चन क्या आएगा, मैच द फॉलोइंग। तो listing से पहले आप लोगों से ये उम्मीद होती है कि आप लोगों ने बेसिक पढ़ाई कर रखी है, आपकी बेसिक किताबें कंप्लीट हैं, और जिन्होंने पेड कोर्स, कोर्स ले रखा है उनका बेसिक वाला कंप्लीट है, ये एंड का रिवीजन है। अब, अब भाई जिन्होंने नहीं कर रखी वो आराम से बैठे और इसको याद जरूर कर लें, क्योंकि पेपर यहीं से आएगा।
समझ लीजिए ये बात। थर्मोमीटर बॉडी टेम्परेचर के लिए होता है। थर्मोपाइल ये रेडिएशन इंटेंसिटी को मेजर करता है, कितनी रेडिएशन है, इंटेंसिटी कितनी है उसकी। ऑल्टीमीटर क्या होता है? प्लेन्स का एल्टीट्यूड मेजर करने के लिए। एमीटर क्या होता है? It is use to measure electric current in ampere, ampere में इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करते हैं। एनिमोमीटर होता है विंड पावर और स्पीड को मेजर करने के लिए। एपिकोस्कोप ये क्या होता है? ओपेक इमेजेस स्क्रीन पे प्रोजेक्ट करने के लिए। ओपेक समझते हैं? ओपेक जहां से लाइट ना पास हो पाए। ऑडियोमीटर इंस्ट्रूमेंट है जो कि कैपेसिटी है नॉर्मल ह्यूमन की, उसको हियर करने के लिए, मेजर करने के लिए। Sound level, intensity of sound के लिए। ऑडियोफोन ये इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि हियरिंग एड्स में यूज होता है, जो लोग सुन नहीं सकते हैं, वो जो मशीन्स लगती हैं उसमें यूज होता है। साउंड लेवल मीटर आपको पता है, ये तो देखो बेसिक वाले हैं, ये आप ठीक करके आओगे ही आओगे। अब जैसे एपिकोस्कोप, ये ऐसे वाले गलत होने के चांसेस होते हैं। और देखिए एग्जॉस्टिव लिस्ट है एकदम, छूटेगा नहीं कुछ भी। ऑरिस्कोप क्या होता है? ऑरिस्कोप ये इनर पार्ट, कान का अंदर वाला पार्ट मेजर को एग्जामिन करने के लिए। एवोमीटर ये रेडियो फॉल्ट लोकेटर है। और एक्सेलरोमीटर क्या होता है? ये मेजर करता है rate of increase of vehicle speed. Accumulator क्या होता है? ये एनर्जी स्टोरेज डिवाइस है। एक्टिनोमीटर क्या है? ये डिटरमिन करता है intensity of sun rays. Aerometer weight और डेंसिटी एयर और गैस का मेजर करता है। कैलिपर क्या होता है? ये सिलेंड्रिकल डायमीटर गॉज है, ये भी आपने देखा होगा पक्का अपने एक्सपेरिमेंट्स के टाइम पे। कैलोरीमीटर ये अमाउंट ऑफ हीट को मेजर करता है। कार्ब्यूरेटर आपको पता है इक्विपमेंट है जो कि इंटरनल कंबशन पेट्रोल इंजन है उसमें यूज होता है। बोलोमीटर ये थर्मल रेडिएशन को मेजर करता है। एक और चीज थर्मल रेडिएशन को मेजर कर रही थी ऊपर, अगर आपको ध्यान हो तो। बैरोग्राफ क्या होता है? ये यू, ये ग्राफ करता है जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसमें चेंज का ग्राफ होता है बैरोग्राफ। बैरोमीटर ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर गॉज होता है। बाइनोकुलर्स क्या होते हैं? मैग्नीफाई बाइनोकुलर्स क्या होते हैं? दूरबीन, है ना। और कार्डियोग्राम ये ह्यूमन हार्ट रेट मेजर करता है, कार्डियोग्राम। कार्डियोग्राफ ये प्लॉट करता है, मेजर करने के बाद प्लॉटिंग जो होती है हार्ट रेट वो करता है ये। कैथेटोमीटर ये हाइट लेवल वगैरह साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स में यूज होता है मेजर करने के लिए। कैथोड रे ट्यूब क्या होती है? इलेक्ट्रॉन्स के एमिशन को ट्यूब करने की इक्विपमेंट है ये। क्रोनोमीटर ये क्या करता है? ये एग्जैक्ट टाइम बताता है शिप पे जब आप होते हैं, इसके थ्रू आपको टाइम पता चलता है। कम्यूटेटर एसी से डीसी कन्वर्टर होता है, तो इजी है। कंपास बॉक्स आपको पता है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन बताने के लिए होता है किसी प्लेस का। कुलिज ट्यूब ये होती है एक्सरेज को प्रोड्यूस करने के लिए। क्रेस्कोग्राफ क्या होता है? प्लांट कितना ग्रो कर रहा है उसको मेजर करने के लिए होता है। क्रायोमीटर बहुत ही कम टेम्परेचर्स को मेजर करने के लिए, जैसे जीरो डिग्री के आसपास वाले। Cyclotron high highly charge particle accelerator है ये। साइटोट्रोन ये आर्टिफिशियल वेदर जनरेटर है। डैनियल सेल क्या होता है? जो डायरेक्ट फ्लो ऑफ करंट को मतलब डिवाइस यूज होता है for direct current flow circuit में। डेंसिटोमीटर डेंसिटी मेजर करने के लिए होता है। Dialysis machine artificial blood purifier है। और डिक्टाफोन क्या होता है? अपनी वॉइस रिकॉर्ड करने के लिए, to listen to the other person, मतलब अपनी वॉइस को सुनने के लिए, रिकॉर्ड करने के लिए जब आप किसी दूसरे पर्सन को कुछ बता रहे हो। डायलेटोमीटर ये वॉल्यूम जो प्रोड्यूस होती है ना किसी ऑब्जेक्ट में उसको मेजर करने के लिए। Deep circle angle of inclination measure करने के लिए होता है। Dynamo mechanical energy electric energy important है, बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं इसमें।
M to E, mechanical to electrical. Dynamometer ये पावर जनरेट जो करता है ना कोई इंजन, उसको मेजर करता है। इलेक्ट्रिक मीटर ये डिवाइस है जो कन्वर्ट करता है electric energy to mechanical energy. देख लो प्लीज। डायनामो का उल्टा क्या है? इलेक्ट्रिक मीटर। ये दोनों चीजें याद रखना थोड़ा। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ ये ब्रेन पोटेंशियल को मेजर करता है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप ये माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया को मेजर करता है। इलेक्ट्रोस्कोप ये इलेक्ट्रिक चार्ज का प्रेजेंस है या नहीं ये बताता है। एंडोस्कोप आपको पता है, ह्यूमन बॉडी के अंदर देखने वाली चीज होती है जनरली, जो आपके एंडोस्कोपी सुना होगा आपने। एपिडायस्कोप ये प्रोजेक्ट करता है पिक्चर्स किसी स्क्रीन पे। एस्केलेटर ये मूविंग मैकेनिकल लैडर है तो आपको पता है चलने वाली सीढ़ी है। Fathometer depth of the ocean को कितना गहरा है कोई ओशन। फायर एक्सटिंग्विशर आपको पता है फायर बुझाने के लिए। Flux meter magnetic flux measuring instrument है। गैल्वेनोमीटर ये प्रेजेंस को डिटेक्ट करता है इलेक्ट्रिक करंट की। गेनोंग स्पायरोमीटर ये रेस्पिरेटरी कोफिशिएंट को मेजर करता है। गीगर मुलर जीएम काउंटर ये कैलकुलेट करता है radiation of a radioactive source. Gravimeter होता है under water oil detector. Gyroscope होता है मूविंग ऑब्जेक्ट की स्पीड को मेजर करने के लिए। हार्ट लंग मशीन हार्ट और लंग सर्जरी में काम आती है। हाइड्रोमीटर ये मेजर करती है रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड्स को। हाइड्रोफोन ये डिवाइस है जो कि काउंट करता है अंडर वाटर साउंड वेव्स को। हाइग्रोमीटर एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी को बहुत फेमस है, बहुत बार पूछा जा चुका है। हाइग्रोस्कोप ये चेंज बताता है कि क्या चेंज है एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी में। देखिए साथ साथ वाले साथ लिखे हुए हैं। पॉजिटिव देखिए प्लीज किसी वीडियो से, नेगेटिविटी से बिल्कुल दूर रहिए। आपके काम की बात आपको ना बताई जा रही हो तो बताइए, और यू आर मोस्ट वेलकम. कोई चीज छूट जाती है, कोई चीज गलत बता दी जाती है, उसको आप बिल्कुल कमेंट कीजिए, उससे ये भी पता लगता है आप कितने ध्यान से पढ़ रहे हैं। इंक्यूबेटर एक ट्रांसपेरेंट वेसल है जिसमें जो प्री मैच्योर बच्चा हो जाता है ना कोई, उसको रखा जाता है, जिसको नर्सरी भी बोलते हैं ना आम भाषा में, वो इंक्यूबेटर है। जैक क्या होता है? ये लिफ्ट करने के लिए होता है ना device over a short distance. Kaleidoscope ये अलग अलग ज्योमेट्रिकल फिगर्स को विजुअलाइज करता है। ये मेलो वगैरह में बहुत होता था, अगर आप में से कोई गया है पुराने टाइम में थोड़ा मेलो वगैरह में, वहां बहुत होता था ये। काइमोग्राफ ये प्लॉट करता है ग्राफ हार्ट और लंग स्पीड पल्स का। लैक्टोमीटर मिल्क का प्योरिटी मीटर है ये, कि कितना प्योरिटी वाला है मिल्क। आज भी डेयरी वगैरह जो है सारी उन पे ये यूज होता है बहुत ज्यादा। लाइटनिंग कंडक्टर ये यूजफुल है हाई राइज बिल्डिंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए against lightning. Loud speaker convert करने के लिए लो पिच साउंड को लाउड पिच में। एमसी मीटर ये मेजर करता है एयरक्राफ्ट की relative speed to the speed of sound. Magnetometer ये मैग्नेटिक फील्ड्स को कंपेयर करता है। मैनोमीटर ये डिवाइस है जो यूज होता है to measure the pressure difference between two points, दो पॉइंट्स के बीच का प्रेशर डिफरेंस। मेगाफोन ये साउंड को कैरी करने का काम करता है to distance places, distant places, दूर दराज की जगहों पे। माइक्रोमीटर, ये थाउजेंड्स ऑफ अ मिलीमीटर, मतलब सोचिए ये मिलीमीटर का भी थाउजेंड्स पार्ट जो है उसको मेजर कर देता है। माइक्रोफोन साउंड वेव्स को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल वेव्स में, ये इंपॉर्टेंट है। माइक्रोस्कोप पता है मैग्नीफाइड व्यू देता है माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स का। माइक्रोटोम क्या होता है, बहुत छोटे छोटे पीसेस में कट करना के लिए काम आता है ये। और नेफेटोमीटर, ये जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है ना बाय इनसॉल्युबल पार्टिकल्स किसी लिक्विड में, आपने ये सब पढ़ा होगा, देखिए बेसिक। अब मैं आपको हर एक एक्सपेरिमेंट यहाँ नहीं बता सकती ना, आपने पढ़ा होगा एक टम्बलर लेते थे, उसमें लिक्विड होता था, उसमें लाइट पास करते थे तो स्कैटरिंग होती थी, इनसॉल्युबल होते थे वो पार्टिकल्स, तो ऐसे ऐसे घूमने लगते थे, ऐसा ऐसा पढ़ा है, नाइन टेंथ बेसिक वाली हैं सारी चीजें ये। तो उसे मेजर करने के लिए नेफ्टोमीटर यूज होता है। ओडोमीटर ये करता है measure distance covered by wheels of the vehicles, पहियों ने कितना डिस्टेंस कवर किया। ओमीटर फ्रीक्वेंसी मेजर करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की। और आपका ऑस्किलोग्राफ क्या होता है, डिवाइस है for graphing electrical and mechanical vibrations. Parachute emergency landing के काम आता है। पेरिस्कोप ये ऑप्टिकल डिवाइस है जिससे जो ऑब्जर्वर है वो एनवायरनमेंट को देख सकता है खुद छुप के, सबमरीन्स यूज करती हैं इसको। वॉरशिप्स, क्रूजर्स जो होते हैं, सोल्जर्स जो बैटलफील्ड में छुपे हुए होते हैं, आर्टिलरी ऑफिसर्स करते हैं जो टारगेट्स है या फिर मॉनिटर करने के लिए एनिमी एक्टिविटी। तो यहाँ पे मैंने आपको सारे के सारे बता दिए हैं और आपसे मैंने जो पूछा है वो आप मुझे जरूर बताएंगे। बाकी आप एक दो बार और रिवाइज कर लीजिएगा इस चीज को, आपका एक भी नहीं गलत होगा इनमें से। ये लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं एकदम, इनको नहीं गलत करना है आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक बात मुझे यहाँ पे ध्यान आई, देखिए जो टैकोमीटर टैकोमीटर हैं, आप में से कुछ बच्चे कमेंट करेंगे कि ये तो दोनों सेम है और एक मतलब अलग अलग चीजें मेजर करते हैं। तो टैकोमीटर अगर आपसे क्वेश्चन में आएगा तो आपको दोनों ऑप्शंस नहीं दिए हुए होंगे, पहली चीज तो। दूसरी चीज, टैकोमीटर कैसे मेजर करता है, ये number of revolutions per minute, RPM जिसको बोलते हैं, उसको किसी एयरक्राफ्ट इंजन के ये मेजर करता है। तो इस उससे रिलेटेड है ये to measure the speed of the aircraft, क्योंकि कुछ लोग फिर कमेंट करते हैं आपने गलत बता दिया और ये ये चीज नहीं थी, तो यहाँ पे मैं ये चीज क्लैरिफाई कर रही हूँ। तो ये आप देख लीजिएगा। बाकी जो मैंने आपसे चीजें पूछी हैं वो बताइएगा मेरे को आप, बाकी जो भी प्रॉब्लम लगे यू मोस्ट वेलकम, आप बिल्कुल बता सकते हैं। तो अब हम आगे चल रहे हैं, हम देख रहे हैं अब कुछ एसआई डिराइव्ड यूनिट्स और जो उनकी एसआई बेस यूनिट्स में एक्सप्रेस्ड हैं। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार आ जाता है फिजिकल क्वांटिटी और उसकी यूनिट आता है ना, तो कर लेते हैं इसको एक बार कंप्लीट, देखते हैं। चलिए, तो ऐसे सामने सामने बता देती हूँ मैं आपको, तो एक ही बार में पूरा हो जाएगा। एरिया का तो आपको पता है स्क्वायर मीटर होता है। कॉन्सेंट्रेशन किसी सब्सटेंस का अमाउंट, मोल पर क्यूबिक मीटर, इसमें देखिए मैं कुछ नहीं समझा सकती आपको, ये आपको याद ही करनी है। वॉल्यूम का क्यूबिक मीटर, स्पेसिफिक वॉल्यूम का क्यूबिक मीटर पर किलोग्राम स्पेसिफिक का, स्पीड वेलोसिटी दोनों का मीटर पर सेकेंड, ऐसे लिखते हैं ना।
ल्यूमिनेंस का, इंटेंसिटी ऑफ ल्यूमिनेशन का कैंडेला पर स्क्वायर मीटर, इंपॉर्टेंट है, आता है ये। एंगुलर वेलोसिटी का रेडियन पर सेकंड, काइनेमेटिक विस्कोसिटी का, विस्कोसिटी वेलोसिटी नहीं है, square metre पर सेकंड, square metre पर सेकंड। एक्सेलरेशन का metre पर second square, metre पर सेकंड स्पीड वेलोसिटी हो जाएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन हो जाएगा। Momentum kilogram metre पर सेकंड। एंगुलर एक्सेलरेशन का रेडियन पर सेकंड स्क्वायर, अभी रेडियन पर सेकंड देखा था आपने एंगुलर वेलोसिटी का, एंगुलर एक्सेलरेशन का रेडियन पर second square. Moment of inertia का kilogram square metre, wave number का पर मीटर, रेडियस ऑफ गायरेशन का मीटर, गायरोमीटर, गायरोमीटर दिखा ऊपर पढ़ाया मैंने आपको अभी। डेंसिटी, मास डेंसिटी का kilogram पर क्यूबिक मीटर, लीनियर सुपरफिशियल या फिर वॉल्यूम एक्सपेंसिविटीज का पर केल्विन होता है। करंट डेंसिटी का ampere पर स्क्वायर मीटर, फ्लो रेट का क्यूबिक मीटर पर सेकंड है। Magnetic field strength, magnetic intensity, magnetic moment density ampere पर मीटर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब कुछ और देख लेते हैं फिजिकल यूनिट, क्वांटिटी और उनकी यूनिट कुछ स्पेशल नेम्स के साथ। मैग्नेटिक मोमेंट का joule पर tesla, molar entropy, molar heat capacity का joule पर मोल केल्विन, डायपोल मोमेंट का कुलूम मीटर, कुलोम मीटर जैसे भी आप बोलना चाहें, और एक्सपोजर का एक्स एंड वाई रेस का coulomb पर किलोग्राम ग्रे पर सेकेंड। ठीक है, डायनामिक विस्कोसिटी का पॉश्यूल्स और पास्कल सेकेंड और न्यूटन सेकेंड पर स्क्वायर मीटर, कुछ भी आप मार्क कर सकते हैं जो भी आए। कंप्रेसिबिलिटी का पर पास्कल। ठीक है, टॉर्क, कपल मोमेंट का न्यूटन मीटर, इलास्टिसिटी कोफिशिएंट क्या है न्यूटन पर स्क्वायर मीटर। देखिए थोड़े से एग्जॉस्टिव है ये, पर एक दो बार देख लेना आप तो क्या होगा, चांस हो जाएगा कि आपका गलत नहीं होगा ये। सरफेस टेंशन, ये उनकी बात है जिनका साइंस थोड़ा सा वीक रहा है। अब जिन्होंने पढ़ा है अच्छे से अपने टाइम पे, जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनका ये सब गलत नहीं होता है। Surface tension newton पर metre, pressure gradient pascal पर मीटर, पावर डेंसिटी इरेडियंस और heat flux density watt पर square metre, surface potential joule, joule पर किलोग्राम और हीट कैपेसिटी जूल पर केल्विन, आपका प्रेशर एनर्जी, हीट कैपेसिटी और एंट्रोपी, एंट्रोपी का भी यही है। Pressure energy pascal cubic metre, specific heat और specific entropy joule पर किलोग्राम केल्विन, इंपल्स का न्यूटन सेकंड है, इंपॉर्टेंट है। स्पेसिफिक एनर्जी या फिर लेटेंट हीट जूल पर किलोग्राम, देख लो फर्क। Angular impulse newton metre second, radiation intensity का वॉट पर स्टेरेडियन, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का ओम मीटर, थर्मल कंडक्टिविटी का वॉट पर मीटर केल्विन, सरफेस एनर्जी का जूल पर स्क्वायर मीटर, एनर्जी डेंसिटी का जूल पर क्यूबिक मीटर, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का farad पर मीटर, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का वोल्ट पर मीटर, मैग्नेटिज्म का हेनरी पर मीटर, इलेक्ट्रिक चार्ज डेंसिटी का कूलॉम पर क्यूबिक मीटर, मोलर, मोलर एनर्जी का जूल पर मोल, इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी का कूलॉम पर स्क्वायर मीटर, एंगुलर मोमेंटम या फिर प्लैंक्स कांस्टेंट जो होता है जूल सेकेंड। तो एक बार पॉज कर लो वीडियो चाहे और इसको देख लो, और जिसको इसका पीडीएफ चाहिए वो हमें यहाँ पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। टोटल पीडीएफ पेजेस हैं 780 से 785, सिर्फ इतना पढ़ना है। अब उसमें जाहिर सी बात है ज्ञानी नहीं बन पाओगे, पेपर निकल जाएगा पर। चलो।
Transformation of energy by apparatus, ये देखेंगे अब हम। देखो ये इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में काफी पूछा जाता है ये, और सब कुछ एक जगह पे आपको यहाँ पे है, इससे बाहर नहीं पूछेगा अगर ऐसे वाले क्वेश्चन आता है तो। डायनेमो की बात करें, ऊपर भी देखा था हमने, तो मैकेनिकल से electrical, M to E, electric motor, इसका जस्ट उल्टा, इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल, तो डायनेमो और इलेक्ट्रिक मोटर इकट्ठा याद रखो। माइक्रोफोन क्या करता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। लाउड लाउड स्पीकर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में, देखो इस तरीके से बनाए गए हैं कि साथ साथ याद होते रहे, माइक्रोफोन और लाउड स्पीकर। सोलर सेल, ये सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल में करता है कन्वर्ट, ठीक है, solar to electrical. Then tubelight electric energy को लाइट एनर्जी में कन्वर्ट करती है। इलेक्ट्रिक बल्ब क्या करता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी को सेम, यहाँ पे ट्यूबलाइट जो कर रही थी उसके साथ साथ प्लस हीट में भी करती है, आपने देखा है ना बल्ब हीट करता है। इलेक्ट्रिक सेल ये केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिक एनर्जी में। कैंडल क्या करती है, केमिकल एनर्जी को लाइट और हीट में करती है कन्वर्ट। तो अभी आपने ऊपर देखा था बल्ब कर रहा है इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट और लाइट में, और कैंडल कर रही है केमिकल को लाइट और हीट में। सितार मैकेनिकल को साउंड एनर्जी में, इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिक हीटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करता है। बैटरी केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी। स्टीम इंजन करता है हीट एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में convert. Galvanic isolation electric energy को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। साथ में पढ़ेंगे तो कंफ्यूजिंग होता जाता है, लेकिन आप लोग धीरे-धीरे ऊपर का भी रिवाइज करते जाना। ऑल राइट, इलेक्ट्रिक स्टोव क्या करता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट और लाइट में करता है। फैन, फैन करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट। सेम भी हो सकते हैं। टर्बाइन मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, अभी ऊपर भी देखा था ना यही चीज। विंड मिल्स क्या करते हैं, विंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में करते हैं कन्वर्ट। इलेक्ट्रोमैग्नेट इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैग्नेटिक एनर्जी में। Then atom bomb, atom bomb क्या करता है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट करता है। थर्मोइलेक्ट्रिक हीट को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, थर्मोइलेक्ट्रिक। फोटोसिंथेसिस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोइलेक्ट्रिक डैम्स क्या करते हैं, आपको पता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है जो पानी के गिरने से जनरेट होती है, उसको कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी में। Photo electric cell light energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में करता है। जनरेटर क्या करता है, मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सब कुछ सेम सेम वाले। Telephone receiver radio sound energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। इलेक्ट्रिक आयरन प्रेस जो होती है इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट एनर्जी में। फोटोग्राफिक प्लेट लाइट को केमिकल में। और रेक्टिफायर ऑल्टरनेटिंग करंट, करंट को डायरेक्ट एनर्जी में कन्वर्ट करता है, important. Electric lamp conversion of electric energy into लाइट एंड हीट। और जो ये एटॉमिक बॉम्ब होता है ये न्यूक्लियर एनर्जी को हीट, लाइट और साउंड एनर्जी में भी कन्वर्ट करता है। और रेक्टिफायर हम देख चुके हैं ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है। सारे इंपॉर्टेंट वाले देखिए यहाँ पे आपको बताए जा चुके हैं, इससे बाहर मुश्किल आएगा, ठीक है। तो जो सब सही करके आएँगे वो आपको भी सही करके आना है। आगे बढ़ते हैं, इन्वेंशंस और इन्वेंटर्स, ठीक है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है भाई। डिवाइस का नाम वो दे देता है और फिर इन्वेंटर का नाम पूछ लेता है। फैक्ट्स हैं, बहुत ज्यादा फैक्ट्स हैं, याद आपको करने पड़ेंगे, दो तीन बार वीडियो देख लीजिएगा, इससे कम टाइम में आपको कहीं नहीं मिलेगा और अपना पूरा साइंस आपका रिवाइज हो जाएगा बैठ के, लग लग के बैठोगे तो। क्रोनोमीटर जॉन हैरिसन, डायलिसिस की machine doctor Wilhelm Kolff, nuclear furnace Enrico Fermi, furnace Fermi ऐसे याद कर लो। Photometer Edward Charles Pickering, dynamo Michael Faraday important, gas engine Daimler, wireless telegraphy Marconi, cyclotron Lawrence, electric bulb you know Edison, spectroscope Bunsen and Kirchhoff, lightning rod या फिर कंडक्टर जो होता है Franklin, transistor Shockley and Bardeen, Walter Brattain, camera का lens C Chevalier, radar Robert Watson, gyroscope Foucault या फोकॉल जैसे भी आप बोलना चाहें, submarine Cornelius Drebbel, transformer Otto Blathy, bicycle Macmillan और सेफ्टी रेजर जिलेट, ये तो याद हो जाएगा आप लोगों को। और क्रेस्कोग्राफ जेसी बोस और parachute Louis Sebastian Lenormand, steam engine James Watt, printing machine J Gutenberg, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है। रेडियो मार्कोनी, बॉल पेन भी पूछा जा चुका है, John J Loud, diesel engine Rudolf Diesel important, electric fan Wheeler, typing machine Sholes, microscope Jansen, printing machine J Gutenberg, printing machine दो बार आ गया कोई बात नहीं, petrol car Carl Benz, machine gun James Puckle, jet engine Frank Whittle, micrometer William Gascoigne, air conditioner Willis Haviland Carrier, देखा, you should be thankful to him. Scooter G Bradshaw, seismometer Robert Mallet, refrigerator Harrison and Munters, sextant John Campbell, lift E G Otis, पूछा जा चुका है, telephone Graham Bell, thermo thermionic diode J A Fleming, gramophone Edison, email Raymond Tomlinson, steam engine James Watt, television J L Baird, thermometer Fahrenheit, barometer Torricelli, military tank Swinton, aeroplane तो आप जानते हैं the very famous Wright brothers, fountain pen Waterman, fountain water, ऐसे याद कर लेना। अब कुछ भी बना लो इनके और याद कर लो, देखो इन्हें पूछ लेता है, फालतू का एक आध नंबर कट जाएगा, एक आध क्वेश्चन गलत हो जाएगा मतलब।
अब physics से रिलेटेड देख लो जरा कुछ। इलेक्ट्रिक current अलेक्जेंडर वोल्टा, इन्हीं के नाम पे है ये। और interference of light Thomas Young, electromagnetic waves Heinrich Hertz, electric charge Benjamin Franklin, current electricity and electric battery Alexander Volta, same current और ये। Wave theory of light Huygens, static electricity Thales, law of electric attraction Coulomb, law of electric resistance Simon Ohm, logarithm Briggs and J Napier, modern X-ray tube Coolidge, mechanical equivalent of heat Joule, इन सबके नाम पे देखो इन सबकी यूनिट्स हैं। Thermionic emission Thomas Alva Edison, speed of light O Roemer, diode valve J A Fleming, cloud chamber C T R Wilson, electric charge R A Millikan, dynamite Alfred Nobel, neutrino W E Pauli, laser rays T H Maiman, safety lamp H Davy, photon Albert Einstein, ये एल्बर्ट अल्फ्रेड नोबल है डायनामाइट और ये एल्बर्ट आइंस्टीन है। Radioactivity Henri Becquerel, induction coil H D Ruhmkorff, superconductivity K Onnes, law of gravitation Newton, corpuscular theory of light Newton, law of cooling Newton, law of pressure B Pascal, unit है उसी की, artificial disintegration of atom Enrico Fermi, speed of light in liquids Foucault, principle of flotation Archimedes, Archimedes principle बोलते हैं ना इसको, laws of motion Newton, nuclear fission Ottoman and Strassmann, interference of light Thomas Young, electromagnetic induction Michael Faraday. ठीक हो जाएंगे याद? बोलो मैम कर लेंगे हम याद। ये सारे हैं, पॉज कर लो वीडियो, एक बार पढ़ लो, दोबारा से यहाँ से पीछे करके वीडियो थोड़ा सा देख लो, पक्का से याद हो जाएंगे। इतने याद हो जाएंगे कि सामने जब लिखा हुआ आएगा, अगर गैस इंजन के सामने कुछ और लिखा हुआ आया तो उसको तुम गलत कर लोगे, एलिमिनेट कर ले जाओगे। इतना ही बहुत है मेरे ख्याल से। और जो याद कर सकते हैं तो फिर भैया उनकी तो क्या कहें, आप तो हैं ही पहले ही आगे, बहुत बढ़िया है अगर याद कर सकते हैं तो। अब कुछ टेक्नोलॉजी हैं और वो किन साइंटिफिक प्रिंसिपल पे बेस्ड हैं हम वो देख लेते हैं। स्टीम इंजन काम करता है लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पे। Nuclear reactor controlled nuclear fission, ये फ्यूजन और फिजन ध्यान रखना, फिजन, कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन। जब ये न्यूक्लियर रिएक्टर्स में आपने कुछ series वगैरह देखी है, चेरनोबिल अगर किसी ने देखी है तो चेरनोबिल का लास्ट एपिसोड खासकर, उसमें ये पूरा दिखाया हुआ है इसका काम करना कैसे होता है कंट्रोल न्यूक्लियर फिजन। अब मत देखना, एग्जाम के बाद देखना। Radio and television generation, propagation और डिटेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पे काम करते हैं। कंप्यूटर्स डिजिटल लॉजिक पे काम करते हैं। Continuous operation of laser, start of laser, stimulated emission और स्पॉन्टेनियस एमिशन पे काम करता है। ठीक है, देखते रहो ये। आप लोग किस चीज पे काम करते हैं आप भी बताइए। Production of ultra high magnetic fields superconductivity पे काम करता है ये। रॉकेट प्रपल्शन न्यूटन के लॉ पे काम करते हैं ये।
और क्या है न्यूटन के लॉ ऑफ मोशन, लिखिए जरा नाम। इलेक्ट्रिक जनरेटर फैराडे के लॉ पे करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे। Hydroelectric power, conversion of gravitational potential energy into electrical energy. Aeroplane Bernoulli's principle पे काम करता है, बहुत famous, fluid dynamics. Particle accelerator, motion of charge particles in electric fields. Sonar काम करता है अल्ट्रासोनिक वेव्स के रिफ्लेक्शन पे। ऑप्टिकल फाइबर्स, टीआईआर आपको पता है, आपने वो डायग्राम देखा होगा, ऐसे ऐसे करके बना होता है पाइप सी में। टेंथ क्लास केमिस्ट्री physics पढ़ा है नहीं पढ़ा है? Non reflecting coatings, thin film होती है ऑप्टिकल इंटरफेरेंस की। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वेव नेचर पे काम करता है इलेक्ट्रॉन्स की। फोटोसेल फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे इंपॉर्टेंट है। फ्यूजन test रिएक्टर टोकामाक, ये करता है मैग्नेटिक कन्फाइनमेंट ऑफ प्लाज्मा पे। Giant metre wave radio telescope GMRT, ये कॉस्मिक रेडियो वेव्स के डिटेक्शन पे काम करता है। और बोस आइंस्टीन कॉन्डेंसेट ये करता है trapping and cooling of atoms by laser beams and magnetic fields. मतलब कि लेजर बीम और मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रहे हैं, एटम्स को ट्रैप कर रहे हैं, उनको ठंडा कर रहे हैं, आसान भाषा में देखें तो। अब इस समय ज्यादा पढ़ना नहीं है पर ठीक है, डायरेक्ट पता होना चाहिए, बस ठीक कराना, इतना कर दो। ऑब्जेक्टिव समझा करो क्या पढ़ाया जा रहा है। वेट और मास के बीच का डिफरेंस, वेट डब्ल्यू मास छोटा एम। तो ये ग्रेविटेशन फोर्स ऑफ अर्थ, ये मेजरमेंट है अमाउंट ऑफ मैटर का, आपको पता है। इसकी यूनिट न्यूटन है, इसकी यूनिट क्या है, ग्राम या फिर केजी, किलोग्राम। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, इंपॉर्टेंट, और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। क्या फर्क होता है दोनों में, ये क्वेश्चंस आते हैं इन पे। वेट जो है अलग-अलग होगा प्लेसेस के हिसाब से, चाँद पे आपका कुछ और वेट होगा, मून पे कुछ और होगा, चाँद और मून एक ही हो गए, मार्स पे कुछ और होगा। और क्या, अब मैं अगर इसको ठीक ना करती ना, कमेंट्स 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 आते, मैम आपने ये बोल दिया, मैम आपने तो क्राइम कर दिया। चलिए, ये कांस्टेंट है हर जगह पे, ठीक है, मास समझ गए, याद रखना। चलो जी, स्पीड देख लो साउंड की कुछ मीडियम में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आता है पता है क्वेश्चन। अब ना मैं बताती हूँ इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा, ये पूछेगा सबसे ज्यादा किसमें है, सबसे कम किसमें है, तो थोड़ा रिलेटिव स्पीड पे भी ध्यान देना। अब CO2, ठीक है, मीडियम है, मतलब समझ गए, इस कार्बन डाइऑक्साइड में से स्पीड ऑफ साउंड 260, ये मीटर पर सेकंड है और 0 डिग्री पे, ठीक है, इतना ध्यान रखना। अब एयर पे 332, स्टीम 405, अल्कोहल पे देखो काफी ज्यादा है अल्कोहल में, अगर अल्कोहल और एयर आ रहा है तो याद रखना अल्कोहल ज्यादा है, इस तरीके से याद कर लो थोड़ा सा। हाइड्रोजन 1269, अब ऐसे नहीं मैच कराएगा कोई तुमसे। मरकरी 1450, वाटर देखो वाटर पे और ज्यादा है, ये सब आए, अल्कोहल आए और वाटर आए तो ध्यान रखना वाटर में ज्यादा है, ऐ-, ऐसे कर लो, अ, याद। सी वाटर उस वाटर से ज्यादा है, the speed of sound sea water में ज्यादा हो जाएगी as compare to water. Iron में देखो कितनी ज्यादा है, ग्लास ये देखो एल्यूमिनियम ये देखो, तो थोड़ा सा याद रखना जो ये ठोस वाले हैं चीजें, और ये देखो थोड़ा लॉजिक से भी हो जाएगा ना ये तो। तो क्वेश्चन ऐसे बनेगा, मैं अभी भी बता रही हूँ तुमसे ये नहीं पूछेगा water speed of sound in water is 1493, 1491, 1492, ऐसे नहीं पूछेगा, ठीक है। तो जैसे मैं बता रही हूँ वैसे देख लो, जीरो डिग्री पे, जीरो डिग्री पे। अब साउंड की स्पीड अलग अलग मीडियम में देख लो, 25 डिग्री पे। सॉलिड्स में देख लो, देखो एल्यूमिनियम की तो अभी देखी है ना, aluminium, nickel, steel, iron, brass, glass, flint, ये देखो इनमें काफी ज्यादा है ये। अच्छा लिक्विड्स में सबसे ज्यादा देखो सी वाटर में है, यहाँ पे तुम्हें अलग से भी लिख के दे रहे हैं हम लोग। डिस्टिल्ड में उससे कम है, इथेनॉल में उससे कम है, मिथेनॉल में उससे कम है, ऐसे याद कर लो, ऊपर के नीचे ऐसे याद हो जाएंगे। ये गैसेस में देखो सबसे ज्यादा किसमें है, हाइड्रोजन में, फिर helium, air, oxygen, sulphur dioxide, इनमें बड़ी कम है। और देखना सीओ टू में 260, इससे भी कम है, मतलब सल्फर डाइऑक्साइड से ज्यादा है सीओ टू। तो क्वेश्चन आएगा तो थोड़ा दूर दूर वाला ही आएगा, ठीक भाई। चलो अब इंटेंसिटी जो है साउंड की वो कैसे मेजर की जाती है, डेसिबल में। भाई ये इंपॉर्टेंट है, किसका कितना है, ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अब देखो, अच्छा विस्पर क्या होता है, खुसफुसाहट, वैसे विस्पर क्या होता है ऐसे, ये, ये विस्पर है, ठीक है, एग्जाम्पल से बता दिया मैंने। अच्छा अब ये देख लो, विस्पर देखो कितना कम होता है, 12 से बीस, 20 होता है। ऑर्डिनरी कॉन्वर्सेशन जितना मैं और आप कर रहे हैं, शायद कुछ लोगों को हो सकता है वॉइस लाउड लगे मेरी, लेकिन चलो 40 से 60, 60 तरफ वाली होगी। लाउड स्पीकर की 70 से 80 होगी। हीटेड आर्ग्यूमेंट्स जो होते हैं ना, ये वो मतलब समझ गए ना, ये तो तुम्हें पता है बेटर, 70 से 80 है लाउड स्पीकर और इनकी। हैवी मोटर व्हीकल्स की 90 से 95 है। देखो प्रेस की कितनी है, 100 से 105 है, और, और ये ऑर्केस्ट्रा हो जाएगा, ये ओ है, ठीक है, 100 से 110 ऑर्केस्ट्रा तो पता है ना। रॉकेट देखो कितना है, मिसाइल की देखो कितनी ज्यादा है, और सायरन कितनी ज्यादा है इसकी, ठीक है। तो ये देख लेना, कई बार ऐसे पूछा जा सकता है, इसकी आपको फिगर याद करनी पड़ेगी थोड़ी सी। अब हम देखेंगे इलेक्ट्रिक फोर्स है कुछ सेल्स की, ठीक है, ई, EMF। तो देख लो, देखो थोड़ा सा इतना तो है नहीं कि बिल्कुल पिन पॉइंट करके पूछेगा, ये टाइप्स ऑफ सेल्स हैं। वोल्टिक सेल को देख लो 1.08, 1.08 डैनियल सेल दोनों की। अब डेढ़ रेड देख लो किसकी है, ड्राई और लेक्लांचे सेल की, और दो देख लो लेड एक्यूमुलेटर सेल की। अब देखो सेल कार बैटरी की काफी है, इन सब में मतलब काफी है 12, ऐसे थोड़ा सा ध्यान रख लो। छोटे छोटे डिब्बे हैं, तेम हैं कि भाई चलो कुछ छूटे ना और तुम्हारा प्रिपेयर हो जाए, ठीक है। अब रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस के बीच का डिफरेंस देख लो। वो अभी ऊपर वेट और मास के बीच का देखा था ना डिफरेंस, अब रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस का देख लो। रेजिस्टेंस क्या है, ये प्रॉपर्टी है किसी कंडक्टर की, कंडक्टर जो कंडक्ट करे, मतलब जो अपने अंदर फ्लो आने दे, जो अपोज करता है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक current अपने अंदर, मतलब वो एक कोई कंडक्टर है उसमें इलेक्ट्रिक current फ्लो कर सकता है, लेकिन वो अपोज करेगा और डिपेंड करेगा शेप, साइज, मटेरियल के, टेम्परेचर के और नेचर ऑफ मटेरियल्स के, कैसा मटेरियल है, कैसा साइज है, उसको रेजिस्टेंस कहते हैं।
अगर इस बात पे ना डिपेंड करे कि क्या शेप है, क्या मटेरियल है, पर इस चीज पे डिपेंड करे कि नेचर और टेम्परेचर क्या है मटेरियल का। नेचर टेम्परेचर है, शेप साइज से कोई मतलब नहीं है। तो सेम चीज, सेम ऑपोजिशन जो है यहाँ पे मटेरियल, टेम्परेचर और नेचर को भी इंक्लूड कर दो, वो वाला ऑपोजिशन जो है वो विरोध है रेजिस्टेंस, और यहाँ ये विरोध है रेजिस्टिविटी। इसको कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको ग्रीक लेटर रो ऐसे बोलते हैं, पी मतलब छोटा पी, मतलब कैसे बताऊं अब, ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी ऐसा यूनिट है ओम और इसकी ऐसा यूनिट है ओम मीटर, ये उल्टी हांडी टाइप जो है। ये एक कांस्टेंट टर्म नहीं है किसी सब्सटेंस के लिए, ये चेंज की जा सकती है लेंथ और क्रॉस सेक्शनल मटेरियल जो है, एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया जो अंदर वाला होता है ना क्रॉस सेक्शनल एरिया, वो चेंज करके। ये कांस्टेंट है, इसका नहीं चेंज हो सकता, बस इतना देख लो। रेजिस्टेंस को डिफाइन करते हैं as an object's complete opposition to current flow. ये कंप्लीट ऑपोजिशन है, देखो इसमें सब कुछ इंक्लूडेड है। ये ज्यादा करें तो ये क्या है, रेजिस्टेंस जो कोई चीज ऑफर कर रही है पर क्यूबिक मीटर, ऐसे समझ लेना। तो अब जरूरी नहीं है कि पेपर में तुमसे वो ऐसे अलग-अलग करके पूछेगा कि डिफरेंस का डब्बा दे देगा और तुमसे पूछेगा क्या डिफरेंसेस हैं। वो रेजिस्टिविटी के कुछ लाइंस लिख के दे सकता है और रेजिस्टेंस की कुछ लाइन लिख के दे सकता है। रेजिस्टेंस में कुछ लाइंस रेजिस्टिविटी की लिख के दे सकता है, तो इसलिए यहाँ पे हमने साथ पढ़ा दिया है आपको। तो मेरे ख्याल से ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब हम आगे बढ़ते हैं।